हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश हूँ, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप एक एयरटेल रिटेलर हो और आप जो है एयरटेल मित्रा ऐप एप्लीकेशन से एयरटेल का न्यू एक्टिवेशन करते हो या फिर एम एन पी करते हो आप यहाँ पे, तो यहाँ पे जो है अभी एयरटेल मित्रा ऐप एप्लीकेशन पे एक New Update आया हुआ है जो आपको एयरटेल का मित्रा ऐप एप्लीकेशन पे एक्टिवेशन से रिलेटिव और एमएनपी से रिलेटिव यहाँ पे जो आप अल्टरनेट नंबर कस्टमर का फिल करते हो उससे जुड़ी एक New Update आया है। ये आपको अपडेट को जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आप जो है एयरटेल का न्यू एक्टिवेशन करते हो यहाँ पे और आप अगर एमएनपी करते हो तो यहाँ पे आपको किन किन बातों को खास ध्यान रखना होता है, इन सारी बातों को मैं फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, साथ ही साथ नॉलेजफुल और हेल्पफुल भी होने वाला है। तो वीडियो पे बने रहना और वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे भी लाइक कर देना और चैनल को बिल्कुल ही फ्री में सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का कमाल का वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं हमारे एयरटेल मित्रा ऐप एप्लीकेशन पर आपको जो है सारा New Update को बताते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं हमारे एयरटेल मित्रा ऐप एप्लीकेशन पे।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हम आ चुके हैं हमारे एयरटेल मित्रा ऐप एप्लीकेशन पे और लॉगिन हो चुके हैं एयरटेल मित्रा ऐप एप्लीकेशन में। तो आप भी कुछ इस प्रकार से जो है अपना एयरटेल मित्रा ऐप एप्लीकेशन को जैसा ही आप लॉगिन करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको जो है इसे ऊपर की ओर हल्का स्क्रॉल करना है। तो देख सकते हो यहाँ पे सेकंड नंबर पे आ जाता है आपका प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन का। तो जब आप अपना प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन पे जब आप न्यू सिम चालू करने के लिए या फिर एमएनपी करने के लिए जब इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से पॉपअप एरर मैसेज आएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। और यहाँ पे आपको लिखा हुआ है, जैसा कि देख सकते हो, please enable GPRS by setting. तो यहाँ पे आपका जो है जीपीआरएस, जब आप अपना जीपीआरएस को अगर ऑफ रखते हो तो इसे इनेबल करना होता है, या फिर आपने जो है अपना लोकेशन चेंज किया है तो आपका जीपीआरएस यहाँ पे ऑफ रहेगा, तो आपको जीपीआरएस को जो है ऑन करना होता है। तो उसके लिए आपको करना क्या है कि आपको जो है इस जगह पे आपको इनेबल के ऑप्शन पे इसे ऑफ करके इसे दोबारा से इसे इनेबल कर लेना है। जैसा ही आप ये कर लेते हो तो आपको जो है बैक आ जाना है सिंपली। और बैक आने के बाद आपको जो है यहाँ पे कुछ इस प्रकार से यहाँ पे देखने को मिलेगा। आपका एक ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना होता है, जैसा कि आप देख सकते हो। और यहाँ पे प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन ऊपर में आपको शो हो रहा होगा। यहाँ पे आप जो है नया सिम चालू करने के लिए आपको कुछ इस प्रकार से जो है फॉर्म आपके सामने आ जाता है। तो आपको इसे ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप यहाँ इसे ऊपर की ओर स्क्रॉल करते हो तो देख सकते हो आपको नीचे जो ऑप्शन आ जाएगा एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर फिल करने का यहाँ पे ऑप्शन। ये अल्टरनेट नंबर आपको जो है कस्टमर के पास होता है, वो नंबर को यहाँ पे डालना होता है ताकि कस्टमर के नंबर पे एक जो ओटीपी जाता है जो सिक्स डिजिट का होता है, और जब उसका सिम जब उसका सिम चालू हो जाएगा तो वहाँ पे उसको जो है टेली वेरिफिकेशन करना होता है सिम चालू करने के लिए। तो उसके लिए ज़रूरत होता है ये अल्टरनेट नंबर।
तो हम लोग क्या करते हैं, रिटेलर भाई लोग क्या करते हैं या फिर हम लोग क्या करते हैं कि जब भी कस्टमर कोई नया सिम लेने आता है तो उसके पास सिम नहीं होता है, तो हम लोग अपना यहाँ पे लापू नंबर डाल देते हैं और उसका जो है सिम चालू कर देते हैं। तो जब भी हम अब एयरटेल मित्रा ऐप एप्लीकेशन पे अल्टरनेट नंबर डाल रहे हैं तो पहले तो हो जाता था चालू अल्टरनेट नंबर, हम अपना लापू नंबर भी डाल देते थे तो हो जाता था। लेकिन अब क्या आ रहा है कि कुछ इस प्रकार से आपको एरर मैसेज देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पे आपको ये एरर मैसेज बार बार आ रहा है, क्योंकि अब जो है रिटेलर अपना लापू नंबर नहीं डाल सकते हैं, उनका रिटेलर नंबर अब वहाँ पे इन्वॉल्व नहीं हो सकता है, वहाँ पे वो नहीं भर सकते हैं। जब भी वो डालेंगे तो अल्टरनेट नंबर ही डालेंगे, तो जिसकी वजह से जो है अभी बहुत सारे रिटेलर भाई को प्रॉब्लम आ रहा है, क्योंकि उनका जो है यहाँ पे कस्टमर कोई कोई ऐसा कस्टमर होता है जिनके पास कोई भी कंपनी का सिम नहीं होता है पहले से, तो उनको जब सिम लेना होता है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। तो मैं इसका सल्यूशन बताऊंगा, लेकिन मैं उससे पहले और एक बात बता दूं, यहाँ पे जो दूसरा नंबर पे आ जाता है प्रॉब्लम वो है आपका अल्टरनेट नंबर से रिलेटिव। वो क्या है कि जब भी कोई कस्टमर का जैसे कि अल्टरनेट नंबर आपने 10 बार यूज़ कर लिया है तो वो 10 से 11 बार आप जो है ये यूज़ नहीं कर सकते हो, सिर्फ आपको जो है एक बार 10 बार ही आपको यहाँ पे यूज़ करना होता है। अगर जो है वो नंबर अल्टरनेट नंबर पहले 10 बार यूज हो चुका है तो वो अल्टरनेट नंबर यहाँ पे नहीं काम करेगा, उसका भी कुछ जो है एरर मैसेज आएगा, उसमें आपको प्रॉब्लम इशू होगा, वो आपको नहीं चालू हो पाएगा। तो अल्टरनेट नंबर यहाँ पे 10 बार ही यूज़ कर सकते हैं वो नंबर को। अगर जो है आपको दूसरा नंबर यहाँ पे यूज़ करना है तो उसका मैं सोल्यूशन बताऊंगा कि क्या इसका ऐसा इसका रीज़न है और इसको कैसे आप सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, इसे आप ऊपर स्क्रॉल स्क्रॉल करते हैं, जैसे ही आप इसे फॉर्म को ये सारा कंप्लीट करके जैसे ही आप इसे ऊपर की ओर स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन आ जाता है, जैसा कि मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आप इसे, यहाँ पे एक Email Id का ऑप्शन आ जाता है, जैसा कि मैं आपको दिखा दूँ। देख सकते हैं यहाँ पे आपको आ जाता है enter your enter email ID. Enter email ID का यहाँ पे ऑप्शन आता है। Email Id से क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। सबसे बड़ा जो है फ़ायदा कि अगर जो है कस्टमर के पास Email Id वो यूज़ करते हैं तो यहाँ पे Email Id अगर वो फिल करते हैं तो उनको जो है मोबाइल नंबर के जगह पे वो अपना Email Id डाल के भी यहाँ पे ओटीपी प्राप्त कर सकते हैं। मोबाइल नंबर तो कंपलसरी है, लेकिन यहाँ पे अगर जैसे कि उनके पास मोबाइल नंबर उनका जो है किसी फ्रेंड का उन्होंने Email Id सॉरी उनका जो है फ्रेंड का उन्होंने अल्टरनेट नंबर पे अपना आ, नंबर को फिल करवा रखा है। जैसे कि मान चलो कोई एयरटेल का सिम लेने आया है और उसके पास अल्टरनेट नंबर नहीं है तो उसका जो है फ्रेंड सर्किल का उन्होंने अपना अल्टरनेट नंबर को यहाँ पे डाल दिया है। जैसा कि मैं एग्जांपल थ्रू आपको करके बता दूँ, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मान चलो कोई फ्रेंड है आपका और यहाँ पे अल्टरनेट नंबर फिल कर देते हैं फ्रेंड का।
जैसा कि देख लो यहाँ पे हमने एक अल्टरनेट नंबर फिल कर दिया है और यहाँ पे फिल करने के बाद यहाँ पे अल्टरनेट नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे पूछा जाता है कि अल्टरनेट नंबर जो आपने फिल किया है वो रिलेशन आपसे क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फैमिली मेम्बर है, रिलेशन में बहुत सारा यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है। अगर जो है आपने यहाँ पे अपना फ्रेंड्स फ्रेंड का यहाँ पे आपने डाल दिया है अल्टरनेट नंबर, तो आपको जो है आने वाला दिनों में जब भी आपको ओटीपी का ज़रूरत पड़ेगा तो ये तो ओटीपी आपके फ्रेंड के नंबर पे ही जाएगा। लेकिन जो है आप यहाँ पे एक चीज़ कर सकते हो जो आपके लिए फ़ायदा है कि आप यहाँ पे अगर आपके पास Email Id है, जैसे कि मैं बता दूँ यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे आपको आते हो तो यहाँ पे enter your email ID, enter email ID का यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है। तो आपको यहाँ पे Email Id अगर आपका है तो आप Email Id यहाँ फिल करते हो तो आपको दोनों में ओटीपी जाएगा, दोनों में जो भी मैसेज आएगा वो दोनों में आपको मैसेज आएगा। जैसे कि आपका Email Id फिल कर रखा है और आपने मोबाइल नंबर अल्टरनेट में फिल कर रखा है तो दोनों में आपको मैसेज प्राप्त होगा। तो ये ज़्यादा बेहतर है कि आप अपना Email Id भी फिल करो जब आप न्यू सिम चालू करो तो कस्टमर का जो Email Id होता है वो मांग के यहाँ पे फिल कर सकते हो, तो दोनों में उनको जो है मैसेज प्राप्त होगा, किसी भी प्रकार का जो भी प्रॉब्लम होगा तो यहाँ पे दोनों में आ जाएगा। और दूसरा जो फ़ायदा है कि जब भी वो ई सिम ई सिम एक बहुत ही यूनिक प्रकार का सिम होता है जो आपको मोबाइल में क्यूआर कोड के ज़रिए वो एक बार स्कैन करके आपका मोबाइल में ये कर दिया जाता है, सेट कर दिया जाता है, जिसके ज़रिए जो है आप अपना Email Id यहाँ पे जब डालना ज़रूरी है। अगर आप जो है कस्टमर का Email Id को डाल देते हो यहाँ पे और जब भी वो ई सिम बनाएंगे तो उनको जो है ई सिम उनके मोबाइल पे सिम नहीं होगा और उनके मोबाइल पे सिम नहीं हो के भी वो सिम वहाँ पे काम करेगा। तो वो ई सिम का यहाँ पे फ़ायदा होता है अगर वो Email Id को यहाँ पे डालते हो तो। तो मैंने आज आपको बताया कि जो आप जो है यहाँ पे अल्टरनेट नंबर किस प्रकार से यूज कर सकते हो। और यहाँ पे अगर जो है आपके पास अल्टरनेट नंबर नहीं है कस्टमर के पास तो आप यहाँ पे जो है अपना दोस्त या किसी का भी जो भी है उनके पास, या फिर आपके बगल में कोई भी व्यक्ति है तो उनका अल्टरनेट नंबर थोड़ी देर के लिए मांग के वहाँ पे ओटीपी फिल कर सकते हो, कोई ऐसा इशू नहीं है। और यहाँ पे Email Id डाल के आप जो है कस्टमर का बहुत सारा यहाँ पे बेनिफिट कर सकते हो। तो मैंने आज आपको एक्टिवेशन से रिलेटिव, अल्टरनेट नंबर से रिलेटिव यहाँ पे मैंने आपको जानकारी बताई है जो आपके लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी।
तो फ्रेंड्स आज का हमारे वीडियो आपको कैसा लगा है आप हमें comment करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप हमारे comment सेक्शन पे comment करें, हम उसका रिप्लाई देने का कोशिश जरूर से जरूर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए वीडियो इतना ही, फिर मिलते हैं कि नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और जय हिंद।